मित्रों हमारा दर्व और संस्क्रिती वास्तव में श्रिष्टतम और महान है हमारे पास इस प्रकार के विवस्था है कि हम जिस प्रकार के समस्या से जूज रहे हो। उस समस्या के अनुरूप समाधान हे तुँ वह विवित देवे देवताओं की उपास ना कर सकते हैं। जैसे कि हम सवभागेवटर चाहते हैं, तो हम भगवान सूर्य नारायन की पूजा करते हैं, जीवन में से संकट और विग्नों को दूर करने के लिए गनेश्जी की पूजा करते हैं, तन और वेवर संबंधित समस्याओं के लिए देवी लक्षमी की आराधना करते हैं, वित् जीवन कश्ट और दुखों से परिपूर्ण है, इसमें हम पूरी तरह से समस्याओं से नहीं छूट सकते, तो क्या हम सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए जितने भी देवी देवता हैं, उन सभी की पूजा करेंगी, किसी के लिए भी प्रत्येक देवी देवता की मित्रो इस प्रश्ण का उत्तर हमें पत्मपुरान से प्राप्ध होता है, जहां पर बताया गया है विश्णों पूजाकृता तेन सर्वेशा पूजणम कृतम, महादानम कृता तेन पूजिता येन वैश्णवह, जिसका की अर्थ ये होता है कि जिस व्यक्ति ने भगवान व्ष्णु की पूजा की है तो उस व्यक्ति के ड्वारा अन्य सभी की मुझा भी हो गई और वह व्यक्ति जिसने की भगवान व्ष्णु की परंपक्त glorम इनकी शरणली है और इनकी आराध्ना की है मानों उन्होंने महादान किया है तो इस प्रकार से केवल एक भगवान विष्णु की पूजा और अर्शना करने से अन्य सभी देवी देवताओं की पूजा अपने आप ही हो जाती है क्योंकि जिस संसार में हम निवास करते हैं उसके पालनहार भगवान विष्णु है वे ही अन्य देवी देवताओं की शक्ति के स्त्रोथ है अतह स्रग्दा भाव से केवल भगवान विष्णु की पूजा करना अन्य सभी देवी देवताओं की पूजा करने के समान है साथ ही भगवान विश्णु के परम स्रिष्ट पक्त सभी वैश्णों जन यदि कोई व्यक्ति इनकी शरण लेता है इनकी पूजा और आराधना करता है तो उस व्यक्ति को महादान करने के समान पुण्य की प्राक्ति होती है आज के इस वीडियो में हमने पद्मपुरान के माध्यम से जानकारी दी कि पगवान विश्णु के पूजा करने से क्या होता है अगर आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट जरूर करे ऐसे ही इंट्रस्टिंग और नॉलिजबल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दी इन्फोशियन को सब्सक्राइब करना ना पूले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर बॉचिंग